नमस्कार मैं मनुसा हूँ और आप देख रहे हैं दस्कूबीड्स.com साउट डेली के अंसल प्लाजा के एक होटल जिसका नाम अकीला था वहाँ पे एक लेडी को एक हफते पहले अंदर आने से रोग दिया गया जिहां क्योंकि उन्होंने साडी पहन रखी थी उसके बाद SDMC ने यानि की साउट डेली म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ने उनको एक नोटिस भी जारी किया जिसके तहत उन्हें रेस्टोरेंट बंकरने के लिए आदेश भी दिया गया उसी के साथी साथ उन्होंने ये भी कहा है कि उनके पास कोई भी वैलिड लाइसेंस नहीं था जिसके तहत उनको होटल बंकरने के लिए नोटिस दी गई उसके बाद हेल्ट इंस्पेक्टर वहाँ पे इंस्पेक्शिन किले गई और उन्होंने काफी चीज नोटिस की जैसे कि अनहाईजेनिक चीज को लेके काफी जादा मुद्दा बना उनकी चीजे और उनके होटल में सफाई ना देखते हुए उन्होंने उनको नोटिस भी भेजा कि होटल को हेल्ट प्रेड लाइसेंस के तहत ही चलाना होगा Otherwise उसे बन करवाया जाएगा होटल वालोंने इस पेराजमंदी दिखाई और इंस्पेक्टर को हाँ बोल दिया लेकिन कुछ दिन बाद वो ही इंस्पेक्टर वापस इंस्पेक्शिंग के लिए गई लेकिन उसे कोई भी सुधार ना दिखा इस वज़े से उन्होंने 48 घंटे का टाइम अकीला रेस्टरेंट को दिया कि वो बन कर दे लेकिन SDMC के द्वारा एक नोटिस जारी कर दिया गया क्योंकि वहाँ सुनवाई नहीं हो रही थी इसके बाद 48 घंटे के अंदर अकीला रेस्टरेंट को बन करने का आदेश जारी हो गया था पिछले हफते ही एक वीडियो जो सोशल मीडिया पे काफी तेजी से वाइरल हुआ जिसमें साफ दिखाई दे रहा था कि एक लेडी अकीला रेस्टरेंट में डिनर के लिए जाना चाहती थी लेकिन उन्होंने साड़ी पहन रखी थी इसलिए उनको एंट्री नहीं दी गई उसके बाद उन्होंने एक क्लिप भी शोशल मीडिया पे डाली जिसमें एक इंप्लोई अकीला रेस्टरेंट की कहती नजर आ रही है कि माम साड़ी अलाउड नहीं है यहाँ पे सिर्फ स्मार्ट आउटफिट ही अलाउड है और साड़ी हमारे स्मार्ट आउटफिट में नहीं आती है कई बार महिला ने कहने की कोशिश की कि कहा लिखा है कि साड़ी में हम अंदर नहीं आ सकते हैं लेकिन वो इंप्लॉई बार बार यही कहती रही कि मैम साड़ी हमारे स्मार्ट आउटफिट में नहीं आती है उसके बार महिला चली गई उन्होंने एक और वीडियो भी बनाया और उसकी क्लिप सोशल मीडिया पे पोस्ट भी की जिसमें पीम नरेन मोदी और दिल्ली के सीम केजरिवाल से गुजारिश करती नजर आ रही है कि प्लीज मुझे एक स्मार्ट आउटफिट की डिफिनेशन दी जाए कि असल में स्मार्ट आउटफिट क्या होता है अपना हिंदुस्तान स्वतंत्र है लेकिन उसके बाद भी ऐसी चीज़े नजराना काफी जादा शर्म नाथ है लेकिन उसके बाद वो इंसाफ चाती थी कि क्यूं इस तरीके की हरकते अपने हिंदुस्तान में हो रही है लेकिन इसका जवाब अभी तक नहीं आया है जब उस महिला ने ये आरोप उस रेस्टोरेंट में लगाया तो रेस्टोरेंट ने देरी ना करते हैं उसे मिस इंटरप्रेट करने के नाम पे बता दिया कि वो महिला गलत बता रही है आपने देखा इस विडियो में कि उस महिला को सिफ साड़ी के बल पे रेस्टोरेंट के अंदर डिनर करने की अनूमती नहीं दी गई ऐसी तमाम कबरों के लिए हमारे चैनल स्कूब बीट्स को फॉलो करना ना भूले